आज का यह वीडियो संबंधित है एनसीईआरटी विज्ञान कक्षा 9 की अध्याय 2 अर्थात क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध हैं। इस वीडियो में हम विलयन के बारे में चर्चा करेंगे। विलयन क्या होता है? विलयन दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है। हम अपने दैनिक जीवन में अनेक तरह के विलयन से परिचित हैं, जैसे कि चीनी और जल का घोल, इसी प्रकार नमक और जल का घोल या फिर नींबू पानी, ये सभी विलयन के उदाहरण हैं। हम अक्सर ऐसा मानते हैं कि विलयन जो होता है यह तरल अवस्था में होता है, जैसा कि इन सभी उदाहरणों में हमने जाना। लेकिन विलयन वास्तव में ठोस अवस्था में भी हो सकता है और गैसीय अवस्था में भी हो सकता है। अगर हम ठोस विलयन की बात करें तो मिश्र धातुएं ठोस विलयन का उदाहरण है। हम एक मिश्र धातु की उदाहरण लेते हैं और वह मिश्र धातु है पीतल। इसमें जस्ता होता है 30% और कॉपर होता है 70%। यह मिश्र धातु यानी पीतल जस्ता और तांबा का मिश्र धातु होता है। इस प्रकार के मिश्र धातु को बनाने के लिए क्या किया जाता है? जस्ता को और तांबे को अलग अलग गलाया जाता है और जस्ता के 30% भाग और तांबे के 70% भाग, जो कि दोनों गले हुए अवस्था में होते हैं, इन दोनों का आपस में घोल तैयार किया जाता है, जो कि पहले द्रव अवस्था में होते हैं। फिर इस द्रव रूपी मिश्रण को जब हम ठंडा करते हैं तो हमें एक ठोस पदार्थ प्राप्त होता है, जिससे हम पीतल के नाम से जानते हैं। इस प्रकार यह पीतल अब तो हमें ठोस रूप में प्राप्त हुआ, लेकिन प्रारंभिक अवस्था में यह द्रव रूप में ही था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पीतल जो कि एक मिश्र धातु है, यह एक ठोस विलयन का उदाहरण है। इसी प्रकार विलयन गैसीय रूप में भी हो सकता है, जैसे कि वायु। वायु में क्या होता है, विभिन्न प्रकार के गैसें इसमें उपस्थित होते हैं। इसमें नाइट्रोजन 78% होता है, ऑक्सीजन 21%, इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन, हाइड्रोजन इत्यादि गैसें भी होती हैं। वायु में आप देखते हैं क्या कि जो अधिकांश भाग होता है वह नाइट्रोजन का होता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वायु विभिन्न प्रकार के गैसों का एक विलयन है और यह विलयन गैसीय अवस्था में होता है।
अब हमें समझना है कि विलयन के भाग क्या क्या हैं। किसी भी विलयन में हम देखेंगे कि विलयन के दो भाग होते हैं। पहले भाग है जिसका नाम है विलायक और दूसरे भाग है जिसका नाम है विलेय। किसी भी विलयन में इस शब्द को यानी विलायक और विलेय को समझने के लिए हम उदाहरण लेते हैं जल और चीनी के घोल का। जब हम एक ग्लास जल में 2 चम्मच चीनी डालकर एक घोल तैयार करेंगे तो हमें जो मिश्रण प्राप्त होगा, जो समांगी मिश्रण प्राप्त होगा, यह एक विलयन है। इसमें जल और चीनी उपस्थित होते हैं। इस विलयन में हम क्या देखेंगे कि जो ग्लास में घोल हमारे सामने है, इसमें अधिकांश भाग जल का है और बहुत ही कम मात्रा में इसमें चीनी मिली हुई है। तो जिसका भाग अधिक होता है उससे हम विलायक कहते हैं और जिसका भाग कम होता है उससे हम विलेय कहते हैं। इस उदाहरण में यानी जल और चीनी के विलयन में जल क्या है, जल एक विलायक है और चीनी जो है ये विलेय है। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी विलयन में जिसका भाग, जिसकी मात्रा अधिक होती है उससे विलायक कहा जाता है और जिसकी मात्रा कम होती है उसे विलेय कहा जाता है। अब हम विलयन के कुछ उदाहरण की बात करते हैं। पहले उदाहरण तो है कि चीनी और जल का विलयन। इसी प्रकार आयोडीन और अल्कोहल का भी विलयन होता है। जब हम अल्कोहल में आयोडीन को डालकर एक विलयन तैयार करते हैं तो इस प्रकार के विलयन को टिंचर आयोडीन कहा जाता है। इसमें अल्कोहल विलायक होता है और आयोडीन विलेय पदार्थ होता है। इसी प्रकार विलयन का अगला उदाहरण है सोडा जल, जिसमें जल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस घुली हुई होती है। साथ ही साथ वायु भी एक विलयन का ही उदाहरण है। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा सबसे अधिक होती है, इसीलिए नाइट्रोजन विलायक है, जबकि अन्य गैसें विलेय पदार्थ के रूप में है। अब हम क्या करेंगे, विलयन के कुछ गुणों के बारे में चर्चा करेंगे। विलयन के कुछ गुण होते हैं। इसमें पहला गुण है कि विलयन एक समांगी मिश्रण होता है। कोई भी विलयन आप ले लें, जैसे कि जल में चीनी का घोल या फिर जल में नमक का घोल, किसी भी प्रकार के जो विलयन होते हैं यह एक समांगी मिश्रण होते हैं। अर्थात इसमें दोनों पदार्थों के कण एक दूसरे से पूर्ण रूप से घुल मिल जाते हैं और वे इस प्रकार के घुल मिल जाते हैं ताकि प्रत्येक के दाने यानी चीनी के दाने या फिर नमक के दाने जल में हमें दिखाई नहीं देते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि कोई भी विलयन वह समांगी मिश्रण का उदाहरण है।
विलयन का अगला गुण यह है कि विलयन के कण अत्यंत छोटे होते हैं। इन कणों का व्यास 1 नैनोमीटर से भी कम होता है। 1 नैनोमीटर कहने का मतलब है 10⁻⁹ मीटर। विलयन के जो कण होते हैं ये इतने छोटे होते हैं कि इसके व्यास 1 नैनोमीटर से भी कम होते हैं। यही कारण है कि विलयन में पदार्थों के कण हमें नग्न आंखों से दिखाई नहीं देते हैं। विलयन का अगला जो गुण है वह यह है कि विलयन के कण अत्यंत छोटे होने के कारण ये प्रकाश की किरण को फैलाते नहीं हैं। जब भी आप किसी विलयन में प्रकाश की किरण को पार कराएंगे तो विलयन में प्रकाश की मार्ग हमें दिखाई नहीं देगी। कारण क्या है कि विलयन के जो कण होते हैं ये अत्यंत छोटे होते हैं, इसकी आकार 1 नैनोमीटर से भी कम होती है और इतने छोटे आकार के कारण ये प्रकाश की किरण को फैलाते नहीं हैं, जिसके कारण विलयन में प्रकाश की मार्ग हमें दिखाई नहीं देते हैं। विलयन का अगला गुण है कि विलयन को अगर आप छानेंगे यानी छानन विधि द्वारा इसके कणों को पृथक नहीं किया जा सकता है। अगर आप जल में चीनी का एक घोल तैयार करेंगे और इस घोल को आप छानन विधि द्वारा छानेंगे तो आप इसमें चीनी के दाने को अलग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब इसका घोल तैयार हो जाता है तो चीनी दाने के रूप में नहीं रहती, बल्कि चीनी के प्रत्येक कण जल के प्रत्येक कण के साथ पूर्ण रूप से घुल मिल जाते हैं और ये कण अत्यंत छोटे होते हैं, 1 नैनोमीटर से भी कम। इसीलिए विलयन में पदार्थों को हम छानन विधि द्वारा अलग नहीं कर सकते हैं। इस प्रकार विलयन के कुछ गुणों के बारे में हमने चर्चा किया। अब हम देखेंगे विलयन की सांद्रता के बारे में। आपने सुना होगा कुछ विलयन को तनु विलयन कहा जाता है, कुछ विलयन को सांद्र विलयन कहा जाता है। तो हमें समझना यह है कि किस प्रकार के विलयन को हम तनु विलयन कहेंगे और किस प्रकार के विलयन को हम सांद्र विलयन कहेंगे। तनु और सांद्र को समझने के लिए हम उदाहरण लेते हैं दो ग्लास का। हमारे पास दो ग्लास हैं, दोनों में जल भरी हुई है। अब इस ग्लास में हम 1 चम्मच चीनी डालेंगे और घोल तैयार करेंगे, जबकि दूसरे ग्लास में हम 2 चम्मच चीनी डालेंगे और घोल तैयार करेंगे।
अब हमारे पास जो दो ग्लास हैं, दोनों में चीनी और जल का घोल है, लेकिन पहली ग्लास में चीनी की मात्रा कम है जबकि दूसरी ग्लास में चीनी की मात्रा अधिक है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक विलयन जो है जिसमें चीनी की मात्रा कम है तो उसे हम तनु विलयन कहेंगे, और जिसमें चीनी की मात्रा अधिक है इसको हम सांद्र विलयन कहेंगे। कहने का मतलब ये हुआ कि सांद्र विलयन कहने का मतलब जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक घुली हुई हो और तनु विलयन जिसमें विलेय पदार्थ की मात्रा कम घुली हुई हो। अब हमें समझना है कि कुछ विलयन को संतृप्त विलयन कहा जाता है जबकि कुछ विलयन को असंतृप्त विलयन कहा जाता है। अब समझना हमें यह है कि किस प्रकार के विलयन को हम असंतृप्त विलयन कहेंगे और किस प्रकार के विलयन को हम संतृप्त विलयन कहेंगे। संतृप्त विलयन को समझने के लिए हमें एक क्रियाकलाप करना होगा। हम क्या करेंगे, एक ग्लास जल हम लेंगे, उसमें हम कुछ मात्रा में चीनी डालेंगे और उसको घोलेंगे। जब हम इसको घोलेंगे तो हम देखेंगे कि क्या कि जो भी चीनी हम डाले ये चीनी पूर्ण रूप से ग्लास के जल में घुल गई। अब हम क्या करेंगे, फिर एक चम्मच चीनी इसमें डालेंगे और फिर हम इसको घोलेंगे। फिर कुछ सेकंड के बाद हम क्या देखेंगे कि जो भी चीनी हमने डाला ये भी पानी में पूर्ण रूप से घुल गई। इस प्रकार ये प्रक्रिया हम बार बार करते चलेंगे, यानी हर बार कुछ मात्रा में चीनी डालेंगे फिर उसको घोलेंगे, फिर कुछ मात्रा में चीनी डालेंगे और घोलेंगे। तो ऐसा करते करते एक समय हमारे पास ऐसा आएगा कि जब हम चीनी डालेंगे और उसको घोलने का कोशिश करेंगे तो चीनी इसके तली पर बैठी हुई रहेगी, चीनी और नहीं घुलेगी। तो इस प्रकार के जो विलयन हमें प्राप्त होगा जिसमें चीनी की मैक्सिमम मात्रा घुल चुकी है और ज्यादा मात्रा नहीं घोली जा सकती है, इस प्रकार के विलयन जब हमें प्राप्त होगा तो उसे हम संतृप्त विलयन कहेंगे। लेकिन जब इसमें चीनी की मात्रा और घुलने की क्षमता है जबकि ये पूरी नहीं हुई है, यानी और भी चीनी हम देंगे तो भी ये घुलने की क्षमता रखता है, तो इस प्रकार के विलयन को हम असंतृप्त विलयन कहेंगे। क्लियर है? संतृप्त विलयन एक ऐसा विलयन है जिसमें और अधिक विलय नहीं घोली जा सकती, जबकि असंतृप्त विलयन एक ऐसा विलयन है जिसमें विलेय पदार्थ को और भी घोला जा सकता है। इस प्रकार संतृप्त विलयन और असंतृप्त विलयन का कंसेप्ट क्लियर हो गया। अब हमें यह देखना है कि विलेय की घुलनशीलता क्या है। जैसा कि हमने अभी चर्चा किया कि हर लिक्विड का या फिर हर पदार्थ का, हर विलायक की एक क्षमता होती है विलेय पदार्थ की घोलने की, जैसे कि अभी हमने जल और चीनी के केस में देखा।
तो हर पदार्थ की एक क्षमता होती है कि वह कितने विलेय पदार्थ को अपने में घोल सकता है और इसी मात्रा को उस विलेय की घुलनशीलता कहा जाता है। और यह तापमान पर निर्भर करती है, यानी अगर हम तापमान बढ़ाएंगे तो घुलनशीलता बढ़ेगी और तापमान कम करेंगे तो घुलनशीलता कम होगी। इस प्रकार इस वीडियो में हमने विलयन के संबंध में कुछ बेसिक बातों का चर्चा किया। अब हमारी अगली वीडियो होगी निलंबन और कॉलॉइड के बारे में। तब तक के लिए thank you.